हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात तो आज बकरीद पर झारखंड में धार्मिक स्थलों पर कड़ा पहरा, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। इस बार बकरीद को लेकर राज्य में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हाल के कुछ दिनों में सांप्रदायिक तनाव को देखते हुए प्रशासन अलर्ट पर है। सभी संवेदनशील क्षेत्रों की गतिविधियों पर नजर रख रहा है। बकरीद के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारियों को भी प्रतिनियुक्त किया गया है ताकि समय रहते बिगड़ते माहौल को रोका जा सके। संवेदनशील क्षेत्रों में अतिरिक्त पुलिस बल के अलावा सीसीटीवी कैमरे पर्याप्त संख्या में लगाए गए हैं, जिसकी कंट्रोल रूम से मॉनिटरिंग की जा रही है। ड्रोन से आसपास के इलाकों पर नजर रखी जा रही है। खुफिया तंत्र को सक्रिय कर दिया गया है, जो चल रही गतिविधियों से पुलिस मुख्यालय व नियंत्रण कक्ष को अवगत करा रहे हैं। राज्य के लगभग सभी प्रमुख धार्मिक स्थलों, खासकर मस्जिद व मंदिरों के आसपास सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। वहां प्रतिनियुक्त जवानों व पदाधिकारियों को सख्त निर्देश है कि वे किसी भी परिस्थिति में किसी की भी धार्मिक भावना को ठेस नहीं पहुंचने दें। शरारती तत्व धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। मंदिरों के आसपास कुछ आपत्तिजनक वस्तुएं फेंककर माहौल को खराब करने की कोशिश कर सकते हैं। इस पर नजर रखने के लिए सुरक्षा बलों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो मुख्यमंत्री जामताड़ा में कल 11 जुलाई को करोड़ों की लागत से शिलान्यास, उद्घाटन और परिसंपत्ति का करेंगे वितरण। डीसी ने तैयारियों का लिया जायजा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सत्ता संभालने के बाद पहली बार कल 11 जुलाई को जामताड़ा पहुंच रहे हैं। सीएम जामताड़ा में करोड़ों की लागत से शिलान्यास, उद्घाटन और परिसंपत्ति का वितरण करेंगे। जामताड़ा के ऐतिहासिक गांधी मैदान में भव्य वाटरप्रूफ पंडाल बनाया जा रहा है। डीसी फैज अक अहमद मुमताज, एसपी सहित जिले के आला अधिकारियों ने तैयारियों का जायजा लिया। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में बड़ी संख्या में जिले वासियों के पहुंचने की संभावना है। शहर की ट्रैफिक व्यवस्था को सामान्य बनाने के लिए प्रशासन ने हर चौक चौराहों पर सुरक्षा बल के साथ मजिस्ट्रेट तैनात किया है। सीएम की सुरक्षा व्यवस्था तीन लेयर में बनाई गई है, जिसमें होमगार्ड, चौकीदार, जिला प्रशासन और आईआरबी के जवान मुस्तैद रहेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो बकरीद को लेकर झारखंड में सुरक्षा के कड़े इंतजाम। एक हजार जवानों ने संभाली राजधानी की सुरक्षा व्यवस्था। आज बकरीद को लेकर राजधानी रांची पुलिस पूरी तरह से अलर्ट पर है। शहर के सभी संवेदनशील स्थानों पर पुलिस बल की तैनाती की गई है। असामाजिक तत्वों पर पुलिस विशेष रूप से नजर रख रही है। शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के थानेदारों को अपने अपने क्षेत्र में अलर्ट रहने का निर्देश जारी किया गया है। इस बार पूरे शहर पर नजर रखने के लिए 170 जगहों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, जिसकी निगरानी करने के लिए 50 से अधिक जवानों को तैनात किया गया है। वहीं इधर 10 जून को रांची में हुए उपद्रव की वजह से पुलिस ने बकरीद को लेकर राजधानी में सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था किए हैं। रांची एसएसपी सुरेंद्र झा ने बताया कि सभी संवेदनशील जगह पर रैपिड एक्शन फोर्स को तैनात किया गया है। इसके अलावा झारखंड पुलिस के रैप, जैप, आईआरबी के जवान भी राजधानी में तैनात किए गए हैं। इस बार झारखंड जगुआर के जवानों को भी राजधानी में तैनात किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो पूछताछ कर ईडी ने सीएम के करीबी पंकज को छोड़ा। विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के घर और उनके करीबियों के यहां हुई थी ईडी की छापेमारी। बड़ी मात्रा में नकदी हुई है बरामद। साहिबगंज में टेंडर मैनेज करने से जुड़े केस में सीएम हेमंत सोरेन के करीबी और बरहेट विधानसभा से उनके विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को ईडी ने लंबी पूछताछ के बाद छोड़ दिया है। दरअसल ईडी ने उन्हें उत्तराखंड से लाकर किसी गुप्त स्थान पर लंबी पूछताछ की और उसके बाद छोड़ दिया है। सूत्रों की माने तो वह वापस रांची आ रहे हैं, उसके बाद साहिबगंज आएंगे। इससे पहले शुक्रवार को ईडी ने मिश्रा समेत उनके करीबियों के पंद्रह जगहों पर छापेमारी की। छापेमारी के दौरान पत्थर जो है कारोबारियों और मिश्रा करीबी हीरा भगत के यहां से करीब सवा तीन करोड़ रुपए मिले हैं। हालांकि ईडी ने नकदी बरामदगी की पुष्टि नहीं की है। वहीं छापेमारी के दौरान अलग अलग जगहों जगहों से ईडी ने कुल सवा पाँच करोड़ के करीब नकदी बरामद की है। साथ ही जो है निवेश व खनन से जुड़े कई कागजात भी ईडी ने जब्त किए हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो जेएसएससी जेई परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर राजभवन के सामने धरना। जेएसएससी जेई की परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने शनिवार को राजभवन के सामने धरना दिया। गत तीन जुलाई को जेएसएससी जेई की परीक्षा ली गई थी। अभ्यर्थियों का आरोप है कि प्रश्न पत्र लीक किया गया है। परीक्षा के बाद से ही अभ्यर्थी विरोध कर रहे हैं। इन लोगों की मांग है कि परीक्षा को रद्द किया जाए और इसमें जो भी दोषी हैं उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। इनका आरोप है कि परीक्षा के कई घंटे पूर्व ही प्रश्न के उत्तर व्हाट्सएप पर वायरल पाया गया है। एमजीएम बोकारो जैसे कई अन्य परीक्षा केंद्र में प्रश्न पत्र में दोहरी सील अथवा बिना सील पाए गए हैं। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो बकरीद को लेकर पलामू, गढ़वा और लातेहार में हाई अलर्ट, कई इलाकों में अतिरिक्त बल तैनात। बकरीद को लेकर पलामू, गढ़वा और लातेहार में हाई अलर्ट जारी किया गया है। बकरीद को लेकर पलामू, गढ़वा और लातेहार के कई इलाकों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती की गई है और चप्पे चप्पे पर पुलिस ने निगरानी शुरू कर दी है। आज रविवार को बकरीद मनाया जाना है। पलामू रेंज के डीआईजी राजकुमार लकड़ा ने बताया है कि इस संबंध में तीनों जिलों के एसपी को निर्देश जारी किया गया है और पुलिस निगरानी कर रही है। उन्होंने बताया कि तीनों जिलों में शांति समिति की बैठक हो चुकी है। वहीं पलामू पुलिस ने बकरीद को लेकर सोशल मीडिया में निगरानी बढ़ा दी है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के सौ स्कूलों में जुम्मे की छुट्टी, यहाँ मुस्लिम आबादी ज़्यादा, इसलिए दबाव में बदला नियम, विभाग बेखबर। झारखंड के जामताड़ा में लगभग सौ सरकारी स्कूल ऐसे हैं जहां मुस्लिम आबादी बढ़ते ही साप्ताहिक अवकाश रविवार से बदलकर शुक्रवार कर दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि जुम्मे के दिन ना तो स्टूडेंट्स आते हैं और ना ही टीचर।
स्कूल की दीवार पर भी शुक्रवार को जुम्मा लिखा गया है। पिछले दिनों झारखंड के ही एक स्कूल में हाथ जोड़कर प्रार्थना नहीं करने का मामला आया था। यहाँ भी मुस्लिम आबादी ज्यादा होने के कारण प्रार्थना का नियम बदला गया था। जिलों में जहां मुस्लिमों की आबादी ज्यादा है, उन इलाकों में दबाव डालकर स्कूलों में छुट्टी का दिन जुम्मा तय कर दिया गया है। इतना ही नहीं, स्कूलों के नाम के आगे उर्दू शब्द को लिखा गया है। इस पर जामताड़ा डीसी फैज अहमद मुमताज से जब सवाल किया गया तब उन्होंने बयान देने से मना कर दिया है। मामले पर उन्होंने शिक्षा विभाग से पता करने को कहा है। ज्यादातर स्कूल नारायणपुर, करमाटांड़ और जामताड़ा प्रखंड में स्थित हैं। ये ना तो उर्दू विद्यालय है और ना ही विभाग ने इन्हें शुक्रवार को बंद रखने का निर्देश दिया है। फिर भी दबाव में ऐसा किया जा रहा है। हालांकि अभी यह साफ नहीं हो पाया है कि स्कूलों में जुम्मे की छुट्टी कब से की जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो लोहरदगा में सांप्रदायिक सद्भाव बिगाड़ने की कोशिश, धार्मिक स्थल पर फेंका गया मांस, पुलिस ने शांत कराया मामला। असामाजिक तत्वों के द्वारा देश के माहौल को लगातार खराब करने की कोशिश की जा रही है। ऐसा ही एक मामला लोहरदगा से सामने आया है, जहां एक धार्मिक स्थल पर शरारती तत्वों ने मांस फेंक दिया। मामले की सूचना मिलते ही सदर थाना प्रभारी पुलिस निरीक्षक अनिल उरांव और अवर निरीक्षक पंकज शर्मा ने दल बल के साथ मौके पर पहुंचे और दोनों समुदाय के लोग को समझा बुझाकर मामला शांत कराया। शहर के गण्यमान्य लोगों ने भी माहौल को शांत करने में पुलिस की मदद की। खबर के अनुसार लोहरदगा में सांप्रदायिक सद्भाव बिगाड़ने के लिए इस तरह की घटना को अंजाम दिया गया है। सुबह पूजा अर्चना के लिए भक्त जब पहुंचे तो मांस को देखा। घटना की सूचना जल्द ही पूरे गांव में फैल गई। दोनों समुदाय के लोग जमा होने लगे। विवाद को बढ़ता देख शहर की पुलिस तुरंत एक्शन में आई और शहर को एक बार फिर सांप्रदायिक की आग में झुलसने से बचा लिया। बाद में दोनों समुदाय के लोगों के द्वारा धार्मिक स्थल के पास साफ सफाई की गई। सांप्रदायिक हिंसा को लेकर लोहरदगा जिला को बेहद संवेदनशील माना जाता है। यहाँ इससे पहले कई बार हिंसा की आग भड़क चुकी है। एक बार फिर असामाजिक तत्वों ने सांप्रदायिक माहौल को खराब करने की कोशिश की, जिसे समय रहते संभाल लिया गया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो जेएसएससी जेई परीक्षा रद्द करने की मांग, छात्रों ने किया सरकार का पुतला दहन। धनबाद में जेएसएससी जेई परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर दर्जनों छात्रों ने हाथ में तख्तियां लिए शनिवार को धनबाद के रणधीर वर्मा चौक पर मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर आक्रोश जताया और मुख्यमंत्री का पुतला दहन किया। पुतला दहन में शामिल छात्र चंदन ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि डिप्लोमा कर लंबे समय से छात्र जेएसएससी जेई परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। जब तीन जुलाई को परीक्षा होनी थी उससे पहले ही पेपर लीक हो गई। इससे तैयारी कर रहे गरीब छात्रों का मनोबल टूट गया। उन्होंने कहा है कि परीक्षा देने वाले छात्रों को कई जो है कॉल भी आया है कि 15 से 20 लाख में अपनी सीट बुक कर ले, अन्यथा पछताना पड़ेगा। उन्होंने पेपर लीक मामले में सरकार और विभाग पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि इस कार्य में मुख्यमंत्री की 5 लाख रोजगार की योजना अब समझ में आने लगी है। चंदन ने इस आंदोलन के माध्यम से मांग की है कि अगर सरकार गरीबों की है तो उनके भविष्य को ध्यान में रखते हुए जेएसएससी की परीक्षा रद्द करे। अगली बड़ी खबर की बात तो सोशल मीडिया बन रहा फसाद की जड़, पुलिस ने किया अलर्ट। राजधानी में सोशल मीडिया की आड़ में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने वाले असामाजिक तत्व पुलिस के रडार पर हैं। यही वजह है कि ईद उल अजहा यानी आज बकरीद को लेकर रांची पुलिस पूरी तरह से अलर्ट है।
रांची पुलिस की तरफ से यह अपील की गई है कि बकरीद के अवसर पर किसी भी प्रकार की भ्रामक सूचना, फोटो, वीडियो एवं धर्म को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी सोशल मीडिया पर न करें। ऐसा करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। रांची पुलिस के द्वारा जारी अपील में सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों को चेतावनी दी गई है। पुलिस के द्वारा यह स्पष्ट कर दिया गया है कि भ्रामक सूचना, फोटो, वीडियो और धर्म पर आपत्तिजनक टिप्पणी सोशल मीडिया पर शेयर करने वाले व्यक्तियों के खिलाफ सुसंगत धाराओं के तहत कार्रवाई की जाएगी। सोशल मीडिया पर बनाए गए ग्रुप के सभी ग्रुप एडमिन को भी इसे लेकर हिदायत दी गई है, वैसे पोस्ट जारी न होने दे। अगली बड़ी खबर की बात तो आज से देवघर एयरपोर्ट और कॉलेज मैदान की सुरक्षा एसपीजी के कब्जे में होगी। 12 जुलाई को पीएम मोदी के देवघर आगमन को लेकर एसपीजी की टीम ने शनिवार को बाबा बैद्यनाथ मंदिर, देवघर एयरपोर्ट एवं देवघर कॉलेज मैदान का निरीक्षण किया। सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के बाद आज रविवार से एयरपोर्ट एवं देवघर कॉलेज मैदान पूरी तरह से एसपीजी की सुरक्षा के कब्जे में रहेगा, जबकि मंगलवार को पीएम के आगमन को देखते हुए बाबा बैद्यनाथ मंदिर में आम भक्तों के प्रवेश पर रोक रहेगी एवं मंदिर एसपीजी की सुरक्षा के घेरे में रहेगी। अगली बड़ी खबर की बात तो जेएमएम नेता पंकज मिश्रा समेत चौदह को नोटिस जारी। रांची के ईडी ऑफिस आने का निर्देश। सीएम हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा सहित चौदह लोग के यहां शुक्रवार को हुई प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी शनिवार को खत्म हो गई। इन चौदह लोगों को ईडी ने पूछताछ के लिए शनिवार को नोटिस जारी कर रांची कार्यालय बुलाया है। मालूम हो कि जून 2020 में बरहरवा में हाट बाजार की बंदोबस्ती के टेंडर को लेकर दो पक्षों में हुए विवाद के मामले में जांच हो रही है। इस छापेमारी में ईडी की टीम ने पत्थर व्यवसायी हीरा भगत के यहां से तीन करोड़ रुपए बरामद किए हैं। वहीं दाहू यादव के घर से एक लोहे की बड़ी तिजोरी मिली है। व्यापारिक गतिविधियों से संबंधित दस्तावेज एवं अन्य उपकरण भी ईडी ने जब्त किए हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो जमशेदपुर के दो दिनी दौरा समाप्त कर राज्यपाल रांची लौटे। राज्यपाल रमेश बैस दो दिवसीय दौरा पूरा कर शनिवार शाम पौने पाँच बजे सड़क मार्ग से रांची वापस लौट गए। शनिवार को उन्होंने एनआईटी के समारोह में हिस्सा लिया। वहां से लौटने के बाद वे टाटा मोटर्स का प्लांट घूमने गए। वहां उन्होंने प्लांट के साथ नर्सरी का परिभ्रमण किया। वहां से लौटने के बाद राज्यपाल सर्किट हाउस लौटे और कुछ देर बाद रांची के लिए रवाना हो गए। इससे पूर्व शुक्रवार को उन्होंने आरबीएस इंजीनियरिंग कॉलेज में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर आयोजित जो कॉन्क्लेव में हिस्सा लिया था। देवघर में सुबह छह से शाम सात बजे तक शहर में भारी वाहनों की नो एंट्री। पीएम मोदी के देवघर आगमन के दिन 12 जुलाई की सुबह छह बजे से शाम सात बजे तक देवघर शहर में भारी वाहनों का प्रवेश पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। हालांकि यात्री वाहनों के लिए पुलिस प्रशासन द्वारा कुछ वैकल्पिक मार्ग भी घोषित किए गए हैं। इस संबंध में पुलिस प्रशासन द्वारा आम सूचना भी प्रकाशित कराई गई है। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री के आगमन के दिन शहरी क्षेत्र नगर सहित जसीडीह, कुंडा, मोहनपुर थाना क्षेत्रों में multi axle vehicle, Hyva, truck, trailer, मालवाहक वाहन का प्रवेश पूर्ण रूपेण 12 जुलाई की सुबह 6 से शाम 7 बजे तक बंद रखने का निर्णय लिया गया है। वहीं यात्री वाहनों के लिए वैकल्पिक रूट भी निर्धारित किए गए हैं। जसीडीह की तरफ से आने वाले यात्री वाहन सत्संग रेलवे ओवरब्रिज होकर शंख मोड़, कोरियासा कुंडा मोड़ बैजनाथपुर होकर बस स्टैंड जाएंगी। वहीं कार्यस्थल की ओर से जाने वाली यात्री वाहन बैजनाथपुर से रांगा मोड़ की तरफ जाएंगी। देवीपुर की तरफ से आने वाली यात्री वाहन कोरियासा कुंड मोड़ बैजनाथपुर होकर बस स्टैंड जाएंगी। अगली बड़ी खबर की बात तो सीएम से मिली कांग्रेस विधायक पुलिस कर्मियों का अनुबंध पुनः बहाल करने की मांग। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की और मांडर की नवनिर्मित विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने मुख्यमंत्री से कांके रोड स्थित आवास में उनसे मुलाकात की। आधे घंटे चली इस मुलाकात में सहायक पुलिसकर्मियों के समाप्त हो रहे अनुबंध को पुनः बहाल करने की मांग की गई। साथ ही उनकी मांगों पर विचार करने पर बात हुई। इसके अलावा होमगार्ड में छह वर्ष पूर्व पास हुए अभ्यर्थियों की बहाली में आ रहे गतिरोध को दूर करने पर सार्थक विमर्श हुआ है। बंधु तिर्की ने मुख्यमंत्री से मांग की है कि मनरेगा सिंचाई कूप के पेमेंट को रिलीज किया जाए, क्योंकि अधूरे निर्मित सिंचाई कूप बरसात में धंस जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात दो उत्तरी छोटानागपुर प्रमंडल के सात जिलों के करीब सौ यात्री बसों का परमिट दो सालों से लटका, बस संचालक परेशान। उत्तरी छोटानागपुर प्रादेशिक परिवहन प्राधिकार की नियमित बैठक नहीं होने से सात जिले के लगभग सौ यात्री बसों का परमिट दो सालों से लटका पड़ा है। राज्य में झामुमो गठबंधन की नई सरकार बनने के बाद पहले कोविड नाइन्टीन का हवाला देकर बैठक नहीं हुआ, फिर कोविड नाइन्टीन के बाद लगभग दो वर्षों से प्राधिकार की बैठक बंद है। प्राधिकार की नियमित बैठक नहीं होने से उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के अंतर्गत सात जिला कोडरमा, चतरा, रामगढ़, गिरिडीह, बोकारो, धनबाद एवं हजारीबाग में यात्री बस मालिकों को समय पर परमिट जारी नहीं किया गया है। परमिट लेने के लिए अलग अलग सभी जिलों से मिलाकर आरटीए कार्यालय में लगभग सौ आवेदन लंबित है। बस मालिक परमिट लेने के लिए परेशान हैं। कई बस मालिकों ने बताया है कि इस ओर सरकार एवं जिला प्रशासन का ध्यान नहीं है। अगली बड़ी खबर की बात तो शिक्षा मंत्री का दावा फेल, इकतीस लाख बच्चों को अभी भी नहीं मिली किताबें। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश का पालन राज्य के अधिकारी से लेकर शिक्षक तक नहीं कर रहे हैं। नतीजा यह है कि राज्य के इकतीस लाख छात्र छात्राओं को अभी तक पाठ्य पुस्तक नहीं मिली है। ये बिना किताबों के ही पढ़ने को मजबूर हैं। एक जुलाई से नया शैक्षणिक सत्र शुरू होने के साथ ही शिक्षा मंत्री ने सभी जिलों को निर्देश दिया था कि एक सप्ताह में सभी बच्चों को किताबें उपलब्ध करा दी जाए। बावजूद इसके निर्देश के बाद अड़तीस लाख छात्र छात्राओं में से साढ़े छह लाख बच्चों को ही किताबें मिल सकी है। अभी भी इकतीस लाख बच्चे किताब से वंचित हैं। सत्र शुरू होने के पूर्व स्कूलों में सात लाख बच्चों के बीच किताबें बांटी गई थी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के ई विद्या वाहिनी की रिपोर्ट से इसका खुलासा हुआ है। अगली बड़ी खबर की बात तो पंचायत सचिव तीन हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार, एसीबी ने की कार्रवाई। गिरिडीह में डोभा में काम कर चुके मजदूरों की राशि के भुगतान के एवज में रिश्वत ले रहे देवरी प्रखंड के पंचायत सचिव उमेश कुमार राय को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो धनबाद की टीम ने गिरफ्तार किया है। उमेश को रिश्वत के तीन हजार रुपए के साथ शनिवार को सुकरूडी पंचायत सचिवालय के सामने से पकड़ा गया है। गिरफ्तार उमेश को लेकर एसीबी की टीम धनबाद चली गई है। देवरी थाना इलाके के खटोरी ने एसीबी को आवेदन देकर सूचित किया था कि वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस में ग्राम पंचायत खटोरी के ग्राम सभा से उनके जमीन पर एक डोभा स्वीकृत हुआ है। योजना का नाम बैजनाथ यादव की जमीन पर डोभा निर्माण है। 17 मई 2022 से 29 मई 2022 तक कुल 19 मजदूरों का मास्टर रोल निर्गत हुआ है। जेई, रोजगार सेवक और पंचायत सचिव के हस्ताक्षर करके कार्यालय में जमा किया, लेकिन पाँच प्रतिशत घूस पंचायत सचिव को नहीं देने के कारण मास्टर रोल को शून्य कर दिया, जिसके बाद यह कार्रवाई की गई। अगली बड़ी खबर की बात तो गर्भगृह में पूजा करने वाले पहले पीएम होंगे मोदी। 12 जुलाई को बाबा बैद्यनाथ के करेंगे दर्शन, खुद पूजा का समय बढ़ाने को कहा। देवघर में बाबा बैद्यनाथ के गर्भगृह में पूजा अर्चना करने वाले नरेंद्र मोदी देश के पहले प्रधानमंत्री होंगे। मनोकामना ज्योतिर्लिंग की उपासना के लिए काफी तैयारी की गई है। वैदिक पुरोहित पीएम को पूजा कराएंगे। इससे पहले मोदी चुनाव प्रचार के दौरान भी बाबा बैद्यनाथ के दर्शन करना चाहते थे, लेकिन नहीं कर पाए थे। वैसे भी मान्यता है कि बाबा बैद्यनाथ की मर्जी के बिना कोई भी दर्शन पूजन का अवसर नहीं पाता है। कहते हैं कि बाबा जिसे बुलाते हैं वही बाबा के गर्भगृह में जलाभिषेक और उपासना का अवसर पाता है। देश के कई जो बड़े वीआईपी लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है। कई बार दर्शन की इच्छा रखने वालों को भी बाबा की नगरी में आने के बाद भोले का दर्शन नहीं मिल पाया है। यहाँ तक कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का प्रोग्राम भी एक बार कैंसिल हो गया, उन्हें दूसरी बार में बाबा ने दर्शन दिया। प्रधानमंत्री मोदी भी चुनाव प्रचार में देवघर आकर बाबा का दर्शन नहीं कर पाए थे। अगली बड़ी खबर की बात तो शव मिलने से सनसनी, नदी से युवती का शव बरामद, पुलिस छानबीन में जुटी। खबर है सिमडेगा की, जहां कुरडेग थाना क्षेत्र के खाली जोरा नदी पुल के पास एक युवती का शव मिला है। शव को नदी के पानी में तैरता देख ग्रामीणों ने इसकी सूचना थाना प्रभारी मुन्ना रामानी को दिया। जानकारी मिलने पर पुलिस तत्काल नदी में पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लिया। शव देखने से पता चला है कि लबडेरा गांव के एक विक्षिप्त युवती सुखनी कुमारी थी। विक्षिप्त युवती बाजार में घूम घूम कर मांगती थी। पुलिस ने शव पहचान कर परिजनों को बुलाकर पोस्टमार्टम के लिए सिमडेगा सदर अस्पताल भेज दिया। अगली बड़ी खबर की बात तो कांग्रेस का आरोप, कहा आतंकियों से है बीजेपी का नाता। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता अलका लांबा ने रांची में कहा, इन मामलों में जवाब दे बीजेपी, सदन में भी उठेगी आवाज। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता अलका लांबा ने शनिवार को बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि पार्टी का आतंकियों से नाता है। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के दफ्तर में पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने राष्ट्रीय आतंकवाद से जुड़े सात बड़े खुलासे किए हैं। ये खुलासे साल 2017 से 2020 तक के हैं। लांबा ने शुरुआत करते हुए कहा है कि राजस्थान के उदयपुर की घटना से की उन्होंने कहा कि जिस कन्हैया की हत्या मोहम्मद रियाज अंसारी ने की है वह बीजेपी का सदस्य है। बीजेपी नेता गुलाब चंद कटारिया के साथ उसकी फोटो भी है। साथ ही उसने पार्टी की सदस्यता भी ग्रहण की थी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।